मेरा नाम है फंकजवत्रा और दुनिया दिखाता हूँ मैं आप देखना शुरू कर चुके हैं मेरे जोर्जिया के सफर के छटे दिन की गाहने अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज उसे चेक आउट कीजिए उसका लिंक में उपर डाल दे रहा हूँ और अगर आपको ये वीडियो और हमारी ये जोर्जिया स्रीज पसंद आये तो प्लीज इसे लाइक करिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए दोस्तों कुद्बोर्निक काच वापिस तबील सी जाऊँगा बट उससे पहले कुदाइची में दो तीन चीले हैं केबल गार तो चल नहीं रही थी आज भी मॉस्ट लाइक नहीं चल रही है बहुत तीज बाद चल रही है मैं खड़ा हूँ अभी ये कॉल्चिन पाउंटे के सामने यहाँ पर आइटिंक कुछ इंडेबेंडनेस दे के सेलिबरेशन की तियारी जल रही है तो यह सामने है कोल्चे साउंटे और इसके इंटर राइड में मेक्डोराइड है पीछे भी एक विल्डिंग है एक यह सुबह ब्रेक्वस्ट कुछ नहीं किया है तो अभी शुरुआत कर रहे हैं डेट लारी में लिया यह दुकान है आपका अगर फूड में इंटरस्ट है तो आपके लिए हमने एक डेटे पर यह विए यह यह विए उनी रिवर के उफ़र ब्रेज है उसके पर चल रहा हूँ पुराना सस्पेंशन ब्रेज है देखिए हवा बहुत तेज है मौसम बढ़िया है वाफ करने के लिए तो यह सीडिया है देखिए बहुत ज्यादा एक बिल्लिय गटी है और कुछ यह गिरे हुआ सारे पेड आइटिक ब्लैक शेट टूट टाइप का कुछ रूट है यहां से चलते हो उपर लेकिते तेज हवा चल रही है संसराहट हवाकी और यह सीडिया ज़र रहा हूं है जाते हैं सुवे सुवे मौसम अच्छा है ज्यादा पसीना नहीं आएगा यह चलते है फोटो जैनिक है काफी और आज मौसम भी फोटो जैनिक है रूट नहीं है शली चंते ओपर आ गये हैं वाइनली ऊपर फट करके बड़ा सा गेट है एंट्री है और एंट्री करने के लाग यह है फॉस्ट व्यू इधर क्योंकि उचाई पर है सिटी भी दिख रही है और के बड़ा सा ट्री है सुंदर सा कि देखें कि उत्ते जवा है यह फूरा सिटी का व्यू साहन में स्नौ कवर्ड पॉंटें क्योंकि दिख रहे हैं तरो को सब्सक्राइब कर देख हुआ मैं इसी डिवार पर इखड़ा हूँ जो पाउंडरी है सामने क्रोस और पीछे खागरा की नेटेडरल चर्च यह अंदर एंटर कर गए है बाकी चर्च से यह बड़ा मॉडरन लग रहा है क्योंकि इसका यह वाइट बाइट स्टोन यूज किया गया है बाकी जितने विजिट करें वो सब कुराने थे बाकी स्टेंडर है सामने इसके सामने एक चेर आइधिंक सब और्थोडक्स में यहीं पेटरन है यह देखिए उपर गुम्मद पुजाबाट चल रहा है कि बागराटी कैसे ट्रल हो गया है अब वापस जा रहा हूं नीचे चलते हैं और करकर करके अब तो डिसेंड है सांस नहीं फूलेगा टेंशन नहीं है कि अधिया है यह केरियोफर स्टोर काफी है यहां पर और इसका एक छोटा वर्जन है केरियोफर सिटी अंदर जाकर देखता हूं तो पानी ले लिया कुछ चोक्लेट ले ली योगर्ट ले लिया एक चीज़ आप ध्यान बखिए जैसे अभी मैंने आधा लीटर की लिया है है अब इसमें ध्यान रखिए जोर्जिया में आप कोई भी पाणी लें तो नाण चार्बोनेटेड ले देखें जिसकी इसकी माग बात कर रहा है यह हरी वाली १ूतल है यह कार्बोनेटेड नीचे लिखा है नाचालम में दूटे के लिखा है यह सब दूध है अंडे है इदर प्रोजन लीट है सब्सक्राइब करने के लिए यह देखें परस्टाइम मैं कहीं देख रहा हूं बाय क्रिप्टो है यहां पर यहां पर बिट कोईन लाइट कोईन टीटर बहुत कुछ खरीच सकते हैं तो इस और जी हमें कहीं जग है देखा हूं और भी आइधिक और युनीक चीज़ है यह एंटर कर गए हम ग्रीन बाजार में लोकल मार्केट है प्रूट सब्सक्राइब बहुत सारी चीज़ है देखते हैं कापी टेस्टी है शैतूर टाइप है शिक्स लारी और वन के दिए चोटी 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 लग रहे हैं कुछ जादा अची नही यह एक सब्जी बाजार ब्रीन बाजार सब्जी वी है रूट भी है चपल यह देखे जूटे जूटे मसालों डॉट कि हॉल्चैल टाइप बिकान है जाटूब वस्तूर देख रहा है ब्लूनट डिक रहा है चप्डूस लारी 1kg छोविस में जिए लारी 10 साना रूड के द अब सरोजनी नगर टाइब फील आ रही है राइट साइड में तो अब कर देखने कांटी फ्रेश कोफी ग्राइंड करके दे रही है काफी तरह की कोफी है जो आप कहेंगे वहीं ग्राइंड कर दें यह ट्राइब कर रहा हूं कि आरोश कि वारी सोल्टी स्ट्रोबरी है दस लारी पर गेजी मतलब 300 किलो काफी डिसेंट रेट है इंडिया के साफ से अजरबाइजान में ज्यादा सस्ती थी आजरबाइजान में 500 किलो दी यहां से आधा रेट तो ग्रीन बजार में काफी ओवर्वेल्मिंग एक्सपीरेंस था जरूर आएं यहां पर और मैंने दो चीज़ें खरीदी है एक तो स्ट्रोबरी दो लारी की 200 ग्राम अच्छे वाली छे पाच चार से भी शुरू हो जाती है बट क्वालिटी उनकी बहुत खराब थी चोटी चोटी दी और दूसरा जो तो ब्लाक से शैतूत से डेड़ लारी में 200 ग्राम चलते हैं अब तबील सी की तरफ रवाना होंगे देखते हैं कैसे जाना है बहुत ही मस्त स्ट्रोबरी है एक्टम कोड़ा साइस बढ़िया एक्दम यह भी कुछ बिल्डिंग है कॉर्मेंट के सामने ही है तो कुताइसी क यात्रा होगे यहां पर खतम अब गैस्टाउस से समान उठा लिया है और हम चल पड़े हैं बस स्टेशन की तरफ जहां से रवाना होंगे तबील इसी की तरफ यह है चोंतिस नंबर बस इस से आगया होंगे और चेस मांट एंजिंग छोटी बस है मश्रूप का है अगर आपको भी जोर्जिया के पब्लिक ट्रांसपोर्ट और उसमें यूज होने वाले मेट्रो मनी या ट्रेवल कार्ड के बारे में डिटेल में जानना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दिया है फ्लीज उसे जरूर देखिए पास ते में बस रु तो गाइज यह देदूबे बस टर्मिनल है यह आगए हैं हम मेट्र स्टेशन पे देदूबे मेट्र स्टेशन यहां से चलते हैं एसकलेटर नहीं है पड़ेगा समान उठाके पास रीचार्ज करवा रहा हूं वन देगा और अगर आपको भी जोर्जिया के पुब्लिक ट् के बारे में डिटेल में जानना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दिया है प्लीज उसे जरूर देखिए और स्कैन करने के बाद अंदर आ दिया हूं कि आगे अपना सब्सक्राइब है अब चलते हैं हम बस पकड़ने के लिए 350 नंबर 350 अपने अपाट्मेंट बने जाएगी कर रहे हैं एस्केलेटर की यात्रा लंबा इंदम तरल में में एक्टम गयाराई में मेट्रों बने हुए है कितनी उपर जाएगा देखिए कि सामने मेट्रों स्विशन है इससे निकले इधर यह बस्टोब है यह आ गई है 303 फन इसमें चड़ाऊंगा सवाल और तिलेंगे अपने अपार्टमेंट के तरफ चलते हैं अपने स्टोब के तरफ पाइनली पहुच गए कुट ऐसी से अपने अपार्टमेंट के लिए ब हमाय है रिस्त्रेंट का नाम है म目前 अनना मेप शालिया और मेप शालिया के साथ आचका दिन होता है यही कल है जोर्जिया का इंडेवेंडेंस डेंगे तो कल पूरा दिन हम तबीलिसी में ही रहेंगे इंडेपेंडेंस डेका सेलिवेशन देखेंगे और भी कुछ दो तिन चीज़ें बची हैं तबीलिसी में उनको एट्सप्रोग करेंगे मिलते हैं कल फिर वापस अगर आप कोई वीडियो बसंद आई तो प्लीज इसे लाइक कीजिए इस पर कमेंट कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिए और ऐसे और वीडियो फ्यूचर में देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए औ और बैल आइकन दबाना ना भूलिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फोलो कर सकते हैं और लिंक्डिन पे भी फ्रेंड रिक्वेस्ट बेच सकते हैं